क्या ट्यूब लाइट की कहानी ओरिजिनल नहीं है? क्या ट्यूब लाइट की कहानी हॉलिवुड फिल्म लिटल बॉय से चुराई गई है? आखिर ट्रेलर रिलीज के साथ ही कबीर खान पर क्यों लगा है ट्यूब लाइट की कहानी चुराने का आरो? सल्मान की फिल्म ट्यूब लाइट का ट्रेलर रिलीज होते ही सोशल मीडिया पर ये सवाल उठने लगे है कि कभीर खान की ट्यूब लाइट ओरिजिनल क्यों नहीं है और इसके पीछे वजह ये है कि ट्यूब लाइट और दे लिटल बॉय का प्लोट काफी हद तक मिलता जुलता है लिटल बॉय हॉलिवूड की फिल्म है जो की 2015 में रिलीज हुई थी लिटल बॉय की कहानी एक मासूम बच्चे और पिता पर बेस्ट है लिटल बॉय में युद्ध के कई दिर्शे दिखाए गए हैं अगर similarity की बात करें तो ट्यूब लाइट भी युद्ध के backdrop पर based है यहां भी सल्मान खान और एक बच्चे की bonding के इर्दगिर्द पूरी कहानी घूमती हुई नजर आती है लिहाजा एक कहा जा रहा है कि फिल्म की कहानी लिटल बॉय से ही inspired है आपको बता दे कि लिटल बॉय हॉलिवूड की कुछ सबसे जबरदस्त blockbuster films में से एक है हो सकता है कि ट्यूब लाइट के टीजर से मिल रही जलत इसके लिटल बॉय जैसे फिल्म होने का आभास पैदा करती हो लिहाजा सिर्फ ट्रिलर के अधार पर ट्यूब लाइट पर एक copied फिल्म का allegation लगाना थोड़ी जल्दबादी भी हो सकती है अभी अगले कुछ दिनों में फिल्म का फुल ट्रिलर रिलीज होगा तब जाकर ये अंदादा ठीक ठीक लग पाएगा किया के फिल्म की कहानी क्या हो सकती है इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट